नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करूंगा 2010 में इशू हुए दो रुपये के स्टेनलेस स्टील के भारतीय रिजर्व बैंक Platinum Jubilee के 2010 के इस कॉइन के बारे में। मैंने काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पे देखा है क्या इस सिक्के की कुछ भी कीमत बता दी जाती है। ये दो रुपये वाला सिक्का आप देख रहे हैं, ये कलकत्ता मिंट की तरफ से जारी हुआ था जनरल सर्कुलेशन के लिए। Platinum jubilee reserve bank of India का ये दो रुपये का सिक्का स्टेनलेस स्टील का, जिसका वजन लगभग 5.62 ग्राम है, शेप सर्कुलर और इसका जो साइज है वो है 27 mm। सिर्फ कलकत्ता मिंट की तरफ से ये सिक्का देखने को मिलता है, जिसमें 1935 से 2010 के नीचे कोई भी मिंट मार्क आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये जो जनरल सर्कुलेशन में कलकत्ता मिंट की तरफ से दो रुपए के सिक्के जो आए थे Reserve Bank of India के, वो सभी कॉमन सिक्के हैं, उनकी मार्केट वैल्यू दो रुपए ही है। हाँ, अगर वो सिक्का आपके पास यूएनसी कंडीशन में है तब उस सिक्के की वैल्यू आपको 10 से 15 रुपए तक मिल सकती है। लेकिन ये जो दो रुपए का सिक्का आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये काफी ज्यादा खास है। अब काफी लोग सोच रहे होंगे कि ये भी दो रुपए का सिक्का है Reserve Bank of India का, ये हमारे पास भी है सिक्का, लेकिन ये सिक्का खास क्यों है? तो मैं आपको बता दूं, इस सिक्के की कीमत पंद्रह सौ रुपए से लेकर लगभग पच्चीस सौ रुपए तक है। अब इस दो रुपए के सिक्के में क्या खास बात है वो मैं आपको बता देता हूं। ये है दोस्तों दो रुपए का Reserve Bank of India का 2010 का एक प्रूफ कॉइन, जिसमें ईयर के नीचे प्रूफ का मार्क आप देख सकते हैं। मुंबई मिंट की तरफ से ये प्रूफ सेट ढाले गए थे। तो ये उसी प्रूफ सेट का दो रुपए का सिक्का है, जिसमें 1935 2010 के नीचे एम का मार्क आपको देखने को मिलेगा। तो ये सिक्का बहुत ज्यादा रेयर है क्योंकि ये सिर्फ प्रूफ सेट में ढाले गए थे। और जैसे मैंने बताया कि इस एक प्रूफ कॉइन की कीमत पंद्रह सौ रुपए से लेकर पच्चीस सौ रुपए तक है, वो इसलिए है क्योंकि ये प्रूफ कॉइन है जो कि एम मार्क से जनरल सर्कुलेशन में नहीं आया है। ये सिर्फ प्रूफ सेट में सिक्का देखने को मिलता है जो कि मुंबई मिंट की तरफ से ढाला गया था। तो ये दिखाया मैंने आपको दो रुपए का Reserve Bank of India का Platinum Jubilee का 2010 का एक रेयर कॉइन। क्या ये कॉइन आपके कलेक्शन में भी है? नीचे मुझे कमेंट करके बताना। और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।